हेलो एवरीवन, मैं अमित ठाकुर और आज की ये जो क्लास है हमारी GST की तीसरी क्लास है और इस तीसरी क्लास में हम समझेंगे जब फाइनली हमारा GST का रजिस्ट्रेशन अप्रूव होके आ जाता है तो उसके बाद ऐसे कौन-कौन से काम हैं जो हमें करने बहुत ज़रूरी है, अगर हम नहीं करेंगे तो उसका हमें इन फ्यूचर बहुत ज़्यादा नुकसान हो सकता है। कंप्लीट प्रोसेस समझेंगे जब रजिस्ट्रेशन अप्रूव होने के बाद। तो चलिए प्रोसेस स्टार्ट करते हैं, ठीक है। देखिए, जब भी आपका GST registration अप्रूव हो जाता है ना, अप्रूव होते के साथ आपको GST की तरफ से कुछ इस तरह की मेल आती है। अब वेलकम टू GST फैमिली, इसमें क्या होता है, इसमें आपको लिखा होता है कि चलिए वेलकम जी, आपका GST registration हो गया। अब ये आपको जो temporary user ID password provide किया जाता है। आप क्या करना है, सबसे पहला जो आपका काम होता है ही आपका ये है कि आपको अपना यूज़र आईडी पासवर्ड क्रिएट करना है, जिससे कि आपको इन फ्यूचर जितने भी GST से रिलेटेड काम है लॉगिन करके आपको अपने सारे काम करने होते हैं। तो अभी ये जो है हमारा टेम्परेरी लॉगिन आईडी पासवर्ड है, लेकिन अभी हमें परमानेंट लॉगिन आईडी पासवर्ड क्रिएट करना है। तो वो कैसे करना है वो समझ लेते हैं। स्टेप बाय स्टेप एक एक चीज़ों को समझेंगे कि क्या क्या करना है हमें हमारे GST registration का अप्रूवल आने के बाद। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, न्यू टैब खोल लेते हैं। अब न्यू टैब खोलने के बाद अब तक क्या कर रहे थे आप, यहाँ पे जा रहे थे रजिस्ट्रेशन पे जाके वहाँ से टी आर एन लॉगिन कर लेते। अब आपका टी आर एन लॉगिन का काम ख़त्म हो गया। अब जो है आपको डायरेक्ट यहाँ से लॉगिन के बटन से लॉगिन करके आगे के प्रोसेस आ गया, आगे के जितने भी काम हैं आपको यहाँ से करने हैं लॉगिन करके। तो अब सबसे पहले हम लॉगिन के क्लिक कर लेते हैं। क्लिक करने के बाद देखिए अभी क्या है, आपको जो GST डिपार्टमेंट से टेम्परेरी यूज़र आईडी पासवर्ड आया है उससे आपको डायरेक्ट यहाँ से लॉगिन नहीं करना है। उसके लिए आपको क्या करना है, ये देखिए यहाँ नीचे ही इसके लिखा हुआ है कि फर्स्ट टाइम लॉगिन। तो अगर आप पहले टाइम पहली बार लॉगिन कर रहे हैं तो आपको यहाँ पे जाके यहाँ क्लिक करना है। यहाँ क्लिक करने के बाद यहाँ से आप यहाँ पे आपसे मांगा जाता है कि यहाँ पे आप अपना gst number डालिए और यहाँ पे पासवर्ड जो कि आपको मेल में रिसीव हुआ है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे अपना gst number एंटर कर देते हैं। ये मेरा gst number हुआ, मैं यहाँ से एंटर कर लेता हूँ इसे और कॉपी कर लेता हूँ। और कॉपी करने के बाद पासवर्ड, पासवर्ड कॉपी नहीं होता, यहाँ पे आपको उसको मैनुअली टाइप करना पड़ेगा। तो आप अपना पासवर्ड टाइप कर लीजिए ईमेल में से चेक करके। अपना पासवर्ड एंटर कर लिया देख के जो भी है, आप भी अपना जल्दी से पासवर्ड एंटर कर लेंगे। लॉगिन के बटन पे क्लिक करेंगे। देखिए लॉगिन के बटन पे क्लिक कर दिया मैंने। क्लिक करते के साथ का नेक्स्ट पेज आ गया। अब यहाँ मैंने अपना यूज़र आईडी क्रिएट किया, उसके बाद मैं पासवर्ड डालूंगा। मैंने अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड डाल दिया। देखिए यूज़र आईडी आपको कुछ इस टाइप से बनाना है और पासवर्ड में आपने आपको क्या बनाना है, यहाँ पे जैसे मेरे में अभी मैंने एक सिंबल काट दिया था तो यहाँ पे मिनिमम लेंथ बता रहा था, वैलिड पासवर्ड नहीं था मेरा, तो मैंने क्या किया एक डिजिट और, तो यहाँ पे सारे सिंबल्स ना ग्रीन हो जाने चाहिए। अब ये ग्रीन कैसे होंगे, यहाँ पे एग्जांपल के तौर पे मैंने बनाया पासवर्ड अपना admin at the rate one two three four. तो आपको क्या करना है, एडमिन का ए कैपिटल रखना है, बाकी स्मॉल रखना है, फिर एट द रेट रखना है, उसके बाद वन टू थ्री फोर या जो भी आपको न्यूमेरिकल डालना है अपने, आप वो डाल के पासवर्ड क्रिएट करेंगे। ध्यान रहे जो भी आप पासवर्ड बना रहे हैं, यूज़र आईडी बना रहे हैं, यहाँ पे सबमिट के बटन पे क्लिक करने से पहले पहले इसको पेन कॉपी पे नोट कर लीजिए, उसके बाद सबमिट कीजिए। क्या होता है कई बार हम सबमिट करते के साथ भूल जाते हैं कि क्या हमने यूज़र आईडी पासवर्ड बनाया था, तो उस समय कन्फ्यूज़न हो जाती है, प्रॉब्लम्स क्रिएट हो जाती है।
तो हमने सारी चीज़ें एंटर कर दी। अब हम देख लेते हैं जो हमने यूज़र आईडी बताया है वो अवेलेबल है भी कि नहीं। कई बार क्या होगा, अगर आपका यूज़र नेम अवेलेबल नहीं होगा तो आपको एरर दे देगा कि this user name not available. तो मैं सबमिट पे क्लिक करता हूँ। देखिए सबमिट पे क्लिक करते ही मेरे पास एरर आया, तो ये मेरा यूज़र नेम अब वैलिड हो गया है। यहाँ पे मैं वन टू थ्री भी डाल देता हूँ, ठीक है, ये हो गया। तो आपको भी कुछ इस तरह से अपने user names and password create करने हैं। देन इसके बाद आप सबमिट के बटन पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए मेरा user name and password created successfully हो गया। अब सबसे पहले मेरे को अपना यूज़र नेम पासवर्ड को लॉगिन करना, क्रिएट किया है उसको लॉगिन कर लीजिए। अब आपको ये जो अभी जो मैंने लॉगिन किया नॉर्मली करना है। अब लॉगिन करते के साथ ही आपका जो सेकंड स्टेप आता है, फर्स्ट हो गया हमारा यूज़र आईडी पासवर्ड। सेकंड जो होता है, सेकंड आपको अपना कोर ऑफ बिजनेस सेलेक्ट करना होता है कि भाई एक्चुअल में आप हो क्या, आप मैन्युफैक्चरर हो, ट्रेडर हो या सर्विस प्रोवाइडर हो या अदर्स हो, जो भी है आपको यहाँ पे क्लियर करना पड़ेगा कि आप हो क्या, मैन्युफैक्चरिंग, ट्रेडिंग, सर्विस प्रोवाइडिंग, जो भी आपका बिजनेस है आप इनमें से वो सिलेक्ट करके यहाँ पे सबमिट करेंगे। यहाँ पे ये देखिए दोनों चीज़ आप सिलेक्ट नहीं कर सकते हैं। आप कहोगे मैं मैन्युफैक्चरर भी हूँ, ट्रेडर भी हूँ, दोनों चीज़ सिलेक्ट कर लूँ, तो ऐसा नहीं। आप कोई सी एक चीज़ ही सिलेक्ट कर सकते हैं, चाहे आप मैन्युफैक्चरिंग सेलेक्ट कीजिए, ट्रेडिंग सेलेक्ट कीजिए, चाहे सर्विस प्रोवाइडर सेलेक्ट कीजिए, कोई एक ऑप्शन ही आपके लिए अवेलेबल होगा सिलेक्ट करने के लिए। मान लीजिए आप, मैंने क्या किया, ट्रेडर सेलेक्ट किया। अब ट्रेडर में भी मुझसे पूछ रहा है, चलिए आप ट्रेडर हैं, ट्रेडर आप किस टाइप के हैं, होलसेलर, डिस्ट्रीब्यूटर है या रिटेलर है, तो आप जो भी है होलसेलर, डिस्ट्रीब्यूटर है या रिटेलर है, आप इसमें से वो सिलेक्ट करेंगे। देन इसके बाद सबमिट कर देंगे। सबमिट करते के साथ हमारे दो काम कंप्लीट हो गए। होने के बाद थर्ड आ जाता है हमारे पास ये अलर्ट। रूल टेन ए के अकॉर्डिंग आपको अपने नंबर यहाँ पे डिक्लेयर करना जरूरी है, वो भी कब तक, 127 दिनों के अंदर अंदर। ये 127 दिनों का काम टाइम किस लिए दिया जाता है, तो क्योंकि कई बार क्या होता है, अब मान लीजिए मेरा GST का रजिस्ट्रेशन अभी अप्रूव हुआ है, अप्रूव होते ही मेरे पास करंट अकाउंट नंबर तो नहीं आएगा, या और मैं चाहता हूँ कि मैं GST में अपना करंट अकाउंट नंबर ही डालूँ, तो उसके लिए आपको 127 दिनों का टाइम दिया जाता है कि आपको 127 दिनों के अंदर अंदर अपना बैंक अकाउंट नंबर यहाँ पे मेंशन करना है। अदरवाइज आपका जो gst number है कैंसिल कर दिया जाएगा अगर आपने अपना GST 127 दिनों के अंदर अंदर अकाउंट नंबर यहाँ पे सबमिट नहीं कराया तो। मान लीजिए मेरे पास बैंक अकाउंट डिटेल आ गई, मेरे 127 दिन से पहले पहले मैं अपना बैंक अकाउंट डिटेल मेंशन कर रहा हूँ, और जब तक आप अपनी बैंक अकाउंट डिटेल मेंशन नहीं करेंगे तब तक जब भी आप अपना पोर्टल लॉगिन करेंगे GST का, आपके सामने सबसे पहले ये एरर देगा आपको और आपको अमेंडमेंट पे क्लिक करके बैक आना पड़ेगा। तो इससे बेहतर ये होता है आप क्या कीजिए, लॉगिन कीजिए। लॉगिन करने के बाद आप अपना यहाँ पे फाइल अमेंडमेंट पे क्लिक कीजिए, और अगर आपका प्रोप्राइटरशिप का gst number है, कंपनी का है या फॉर्म का है, तब तो उसमें कुछ नहीं कर सकते, लेकिन आपका प्रोप्राइटरशिप का gst number है तो फिलहाल के लिए आप क्या कीजिए, अपना सेविंग बैंक अकाउंट यहाँ डिटेल यहाँ पे डाल दीजिए। जब आपका करंट अकाउंट डिटेल आ जाएगा, करंट अकाउंट डिटेल यहाँ पे मेंशन कर देना बाद में।
तो ये मैं यहाँ पे डिटेल्स पे आया। डिटेल्स पे आने के बाद मेरे को क्या करना है, बैंक डिटेल्स पे क्लिक करना है। देखिए ये पूरा फॉर्म वो वाला वो ओपन हुआ है जो हमने रजिस्ट्रेशन करते टाइम फिलअप किया था वहाँ पे, लेकिन ये बैंक अकाउंट का सेक्शन नहीं था। ये स्टार्टिंग में जब पुराना GST होता था तब पहले ही हमसे ले लिया जाता था saving bank account detail, but अब नहीं लिया जाता है। आप कहते हैं कि बाद में बैंक अकाउंट डिटेल मांगा जाता है, वो भी इसलिए ताकि हर कोई अपना करंट अकाउंट बैंक यहाँ पे मेंशन करे। बैंक अकाउंट डिटेल ही यहाँ पे देना बेस्ट ऑप्शन रहता है। बाकी आप सेविंग भी दे सकते हैं, ऐसा नहीं है कि आप सेविंग नहीं दे सकते। यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ सेविंग का भी ऑप्शन होता है अगर आपका सोल प्रोप्राइटर का केस है तो। यहाँ पे मैंने एक करके एंटर किया, आपके जितने भी बैंक डिटेल हो वो वहाँ पे एंटर कर देना। इसके बाद आपको यहाँ पे अकाउंट नंबर डालना होता है। यहाँ पे type of account, current account, saving account, cash credit and other. तो ये देखिए अगर आप सोल प्रोपाइटर है और अभी आप सेविंग अकाउंट दे रहे हैं तो यहाँ पे सेविंग सेलेक्ट कीजिए। यहाँ पे जो भी आपका आईएफएससी कोड है वो डाल दीजिए। जैसे आप आईएफएससी कोड डालेंगे उसके बाद गेट एड्रेस पे क्लिक करेंगे, आपके बैंक का एड्रेस यहाँ पे शो कर जाएगा आईएफएससी कोड के बिहाफ पे। देन इसके बाद आपको यहाँ पे सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट अपलोड करना होता है। डॉक्यूमेंट अपलोड करने से पहले यहाँ पे बैंक अकाउंट डिटेल भी आपको मेंशन करनी है। यहाँ पे बैंक अकाउंट डिटेल डाल दी, आईएफएससी कोड डाला। आईएफएससी कोड डालने के बाद यहाँ पे सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट आप क्या लगा रहे हैं यहाँ पे, या आप पहला लगा सकते हैं first page of bank passbook, second bank statement and third हो जाता है कैंसिल चेक, जिस पे आपके जिस पे जिस चेक पे टैक्स पेयर का नाम मेंशन हो। यहीं अगर आप ये करंट अकाउंट करते हैं तो करंट अकाउंट में आपका क्या होता है, यहाँ पे कंपनी का नाम मेंशन होना चाहिए, ऐसा कुछ डॉक्यूमेंट लगाना होगा। तो यहाँ पे अभी हम सेविंग अकाउंट लगा रहे हैं, आप करंट भी लगा लगाने का सेम प्रोसेस है, जो भी आपके पास लगाना हो आप वो लगाइए। फाइल पे क्लिक करना है आपको, यहाँ पे आपका बैंक अकाउंट का डॉक्यूमेंट हो वो आप सिलेक्ट कर लेना और सिलेक्ट करने के बाद अपलोड कर देना। ठीक है, अपलोड करने के बाद सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद डायरेक्ट आपको वेरिफिकेशन वाले टैब पे आना होगा। वेरिफिकेशन वाले टैब पे आने के बाद यहाँ पे चेकबॉक्स पे क्लिक करना है, आपको ये ऑथराइज सिग्नेचर सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे आपको अपना स्टेट मेंशन कर देना है। मेंशन करने के बाद सबमिट विद ईबीसी ये हाईलाइटेड बटन हो जाएगा। हाईलाइटेड बटन होने के बाद सबमिट विद ईबीसी करना। ईबीसी करते के साथ आपके मोबाइल और ईमेल पे एक कोड आएगा, कोड यहाँ पे एंटर करके आप सबमिट सक्सेसफुली कर देना। अब ये हो गया हमारा सबमिट कर दिया हमने बैंक अकाउंट डिटेल। बट अब इसके बाद दोबारा से हम आ जाते हैं अपने डैशबोर्ड पे रिटर्न से, अपने डैशबोर्ड पे आ गए। अब फोर्थ ऑप्शन होता है कि हमें अपना जो है GST का सर्टिफिकेट डाउनलोड करना है, क्योंकि GST का सर्टिफिकेट क्यों डाउनलोड करना है, बैंक अकाउंट से पहले भी उसका यूज़ होगा कि अगर आपका GST registration अप्रूव हुआ तो सिंपल सी बात है आप अपना करंट अकाउंट भी ओपन कराएंगे। तो करंट अकाउंट ओपन कराने जब आप बैंक जाएंगे तो बैंकर आपसे कहेगा लाओ जी अपना आप GST registration का सर्टिफिकेट दे दीजिए। तो अब हम समझते हैं कि आपको GST registration का सर्टिफिकेट कैसे डाउनलोड करना होता है। आपको क्या करना है, दोबारा से सर्विसेज में जाना है। सर्विसेज में जाने के बाद यूज़र सर्विसेज, यूज़र सर्विसेज पे क्लिक करेंगे। देन इसके बाद यहाँ पे देखिए क्लियरली लिखा हुआ है व्यू एंड डाउनलोड सर्टिफिकेट्स, तो आप इस पर क्लिक करेंगे व्यू एंड डाउनलोड सर्टिफिकेट्स पे। एंड जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको ये देखिए डाउनलोड का बटन दिख रहा है, आप इस पर क्लिक कर दीजिए डाउनलोड पे। डाउनलोड पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपका कुछ इस टाइप का सर्टिफिकेट, GST का सर्टिफिकेट जो होता है वो डाउनलोड हो जाएगा। अब GST का CERTIFICATE DOWNLOAD करने के बाद भी आपके बहुत से काम होते हैं। वो क्या होता है, देखिए सबसे पहला काम, जहाँ पे भी आपका प्रिंसिपल प्लेस ऑफ बिजनेस है वहाँ पे GST का ये जो फर्स्ट पेज है उसके दरवाजे पे या कहीं पे भी, एक तो वहाँ पे इसको लेमिनेट करके एक तो बाहर दरवाजे पे चिपकाना है, एंड जो आपका ऑफिस है एक ऑफिस के अंदर भी इसकी फ्रेमिंग करा के या लेमिनेट करके वहाँ पे लगाना है, और बाकी पूरी प्रिंट आउट तो निकाल के रखना ही है क्योंकि आपसे बैंकर भी मांगेगा और बहुत सी जगहों पे जहाँ भी आप अपने फॉर्म या कंपनी के नाम से कुछ भी काम करेंगे तो वहाँ पे आपसे आपका GST का सर्टिफिकेट मांगा जाएगा। फर्स्ट काम तो ये हो गया, आपको अपने ऑफिस पे ये सर्टिफिकेट लगा के रखना है। देन सेकंड काम हो जाता है आपका, इसके बाद जो काम होता है सबसे मेन कि आपको ये ध्यान रखना है कि आपने अब GST registration ले लिया, रजिस्ट्रेशन लेने के बाद सप्लायर है उन सभी सप्लायर को अपना gst number देना, क्योंकि कई बार क्या होता है आपने gst number ले लेते हैं लेकिन आपकी परचेसिंग अभी तक बिना GST के आ रही होती है, जिससे कि आप अपने आईटीसी का क्लेम नहीं कर सकते। आईटीसी किसे कहा जाता है, इनपुट टैक्स क्रेडिट। वो नेक्स्ट वीडियोस में मैं आपको समझाऊंगा, अभी मैं सिंपल सा बता रहा हूँ कि आईटीसी का मतलब ये होता है जो आप कुछ भी खरीद रहे हैं सेलर को कुछ टैक्स का अमाउंट भी पे कर रहे हैं तो आप उस टैक्स का अमाउंट का फ़ायदा नहीं ले पाएंगे, जिसे हम कहते हैं आईटीसी। तो इसलिए आप जिससे भी कुछ भी सामान खरीद रहे हैं तो उसको अपना gst number दे, GST registration अप्रूव होने के बाद, और वो उसको बोलिए कि भाई ये मेरा gst number है, आप बिल मेरे gst number पे जनरेट करके दो। GST registration होने के बाद तो ये सारे स्टेप्स होते हैं जो कि करने बहुत ज़रूरी है GST registration अप्रूव होने के बाद। अगर आप ये नहीं कर सकते, जैसे कि आप देख लीजिए आपने GST registration ले लिया, उसके बाद आप छोड़ दिए, 127 दिन तक देखते ही नहीं, 127 दिन बाद आपका GST कैंसिल हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? क्योंकि आपने अपना अभी तक बैंक अकाउंट डिटेल अपडेट नहीं किया था। तो ये सारे काम करने बहुत ज़रूरी होते हैं GST registration अप्रूव होने के बाद। तो ये था पूरा हमारी थर्ड क्लास का कि GST registration अप्रूव होने के बाद हमें क्या-क्या करने ज़रूरी होते हैं। अब नेक्स्ट क्लास में हम समझेंगे कि हमें हमारी रिटर्न्स वगैरह कैसे फाइल करनी होती है, हमारे डैशबोर्ड का व्यू कैसा होता है, GST पोर्टल का ये जो डैशबोर्ड होता है इस डैशबोर्ड का पूरा यूज़ कैसे किया जाता है, ये पोर्टल कैसे चलाया जाता है, ये सारी चीज़ें मैं अब नेक्स्ट क्लास में स्टेप बाय स्टेप्स आपको बताता रहूँगा। कि मिलते हैं अगली क्लास में अगले चैप्टर्स के साथ और डिटेल्स में समझेंगे GST को, step by step basics to advance हम कंप्लीट GST को कवर करेंगे।